अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आ, इस video में हम जो सीरीज़ स्टार्ट करने जा रही हैं वो एक सीरीज़ 45 डेज़ चैलेंज की है, जिसमें हम English Literature एंड लैंग्वेज से रिलेटेड जो है वो MCQs डिस्कस करेंगे। MCQs क्यों क्यों डिस्कस करेंगे? आ, क्योंकि जो है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो लेक्चरर, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट या और बहुत सारे जो है वो टेस्ट क्रैक करने की कोशिश कर रहे होंगे, but they are unable to crack that test. अब ये बुक जो है वो इम्पोर्टेंट क्यों है? ये इम्पोर्टेंट ये बुक जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत डिटेल दी गई है। और सम टाइम ऐसा होता है कि हम एक ही university का या एक ही जो है आ, वो आ, वो क्या कहते हैं ना syllabus प्रिपेयर कर लेते हैं एक university का, या एक यहाँ पे जैसे सिंध अलग है और फिर वो पंजाब पब्लिक सर्विस अलग है, तो यहाँ पे जितने भी हैं पंजाब सर्विस कमीशन या के पी के सर्विस कमीशन या सिंध सर्विस कमीशन, सब के syllabus के अकॉर्डिंग जो है इसमें MCQs दी गई हैं। ये सबसे अच्छी इस बुक की जो है वो बात है। तो ये बुक जो है वो क्रैक करना बहुत मुश्किल था, बहुत डिफ़िकल्ट था इसको जो है वो पढ़ना। सॉरी थोड़ी सी मेसी है <clears throat> बहुत मुश्किल था। Bhatti Sons Publishers की बहुत इंपॉर्टेंट बुक है ये। अच्छा, अब जो है वो बुक क्रैक करना बहुत मुश्किल था मेरे लिए, बहुत डिफ़िकल्ट था। तो मैंने मैंने जो है वो स्ट्रैटेजी बनाई। मेरे लिए अगर डिफ़िकल्ट है तो I hope so जिन जो लोग ये बुक स्टडी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होगा। सो मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना एक 45 डेज़ जो है वो चैलेंज बनाया जाए, 45 डेज़ एक स्ट्रैटेजी बनाई जाए कि विद इन 45 डेज़ जो है इस बुक को कंप्लीट जो है वो कर लिया जाएगा। तो चलें, आज हमारा डे वन है इस सीरीज़ का, इस चैलेंज का, और हमारा चूँकि टारगेट हमारा MCQs है, क्योंकि डिटेल्ड अब तक जो है वो हम बहुत सारी पढ़ चुके हैं related to literature, related to linguistic, लेकिन जब पेपर आता है तो हम MCQs को जो है वो क्रैक नहीं कर पाते, because हमने MCQs की प्रैक्टिस की ही नहीं होती। तो इस बुक में मैक्सिमम MCQs दिए गए दिए गए हैं ताकि जिन जो है वो स्टूडेंट्स को ये इशू है मेरी तरह, वो इस पर जो है वो ओवरकम कर सके। तो ये यहाँ पेज नंबर 31, 11 से 31 तक जो है वो इसकी इन एजेस की थोड़ी थोड़ी डिटेल्स दी गई है। साथ में इनके जो राइटर्स हैं उनके मेजर वर्क्स और माइनर वर्क्स सारे जो है वो डिस्कस किए गए हैं तकरीबन सब में, ठीक है। और फिर कुछ एंड में मॉडल पेपर्स जो है वो पास्ट पेपर्स भी जो है वो दिए गए हैं, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा सेक्शन वन है, literary ages, age wise complete list, major authors और उनके जो है वो मेजर वर्क्स हैं। ये देखिए, यहाँ हमारे पास लिस्ट में हमारे पास सेवन एजेस आ रही हैं, ठीक है। ये उसकी थोड़ी सी डिटेल आ गई और ये उनके जो है आगे मेजर वर्क्स, ठीक है। हम जो है ये डिस्कस नहीं करेंगे, हमारा जो मेन टारगेट है वो हमारा MCQs है। ये देखें, हर एज की जो है वो थोड़ी थोड़ी डिस्क्रिप्शन दी गई है, और साथ में मेजर वर्क्स जो है वो बताए गए हैं। चलें जी, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा जो मेन टारगेट है वो है MCQs, multiple choice questions, because जब हम पेपर आता है हम डिटेल हम बहुत हमने पढ़ी होती है, लेकिन जब डिटेल आता आती है, जब पेपर में MCQs आता है, सॉरी डिटेलिंग MCQs आती हैं, तो वो MCQs क्रैक नहीं कर पाते क्योंकि हमने उस पर्सपेक्टिव से उस MCQs को देखा नहीं होता। तो इसमें टोटल हमारे पास जो है वो फिफ्टी MCQs हैं। तो चलें आए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा MCQs है कि चौसर जो है वो किन मोनार्क्स के इरा में जो है वो था, यानी कि अपना उसने वर्क जो लिखा है वो इन ये जो चार ऑप्शन दी गई हैं इनमें से किन किन मोनार्क्स के दौर में वो था, मौजूद था वो। तो हमारे पास पहले आ जाता है एडवर्ड थर्ड, ऑप्शन डी हमारा इसका जवाब है। Richard second and Henry four, ये तीन मोनार्क्स थे, ठीक है। चौसर इनके एरा में जो है चौसर ने अपनी राइटिंग प्रोड्यूस की। उसके बाद सेकंड MCQs किच किन जो है वो आ, वो क्या कहते हैं ना, चौसर का सिंपली आप इसे कहें चौसर का टाइम ड्यूरेशन क्या है, कब से कब तक उसका टाइम ड्यूरेशन बनता है। तो ये हमारे पास ऑप्शन ए आ जाता है थर्टीन फोर्टी उसका जो है वो बर्थ ईयर है और फोर्टीन हंड्रेड उसका जो है वो डेथ ईयर है। यही इसका जो है वो इस एज ऑफ चौसर का जो है वो स्टार्ट माना जाता है थर्टीन फोर्टी से फोर्टीन हंड्रेड तक। उसके बाद हमारे पास थर्ड MCQs आ जाता है hundred year war. Hundred year war किस सेंचुरी में स्टार्ट होती है? ये हमारे पास स्टार्ट होती है फोर्टीन सेंचुरी में, एंग्लो सैक्सन की, एंग्लो सैक्सन जो है वो एज के बाद जो है वो ये हंड्रेड ईयर वॉर स्टार्ट होती है, ठीक है, फ्रांस और इंग्लैंड के दरमियान में। नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट जो है वो कब हुई? एंगल्स और सेक्सन्स के बाद जो है वो नॉर्मन्स ने आके ब्रिटेन पर कब्ज़ा कर लिया था। और किस सेंचुरी में ये अलेवेंथ सेंचुरी में, और किस ईयर में हुई थी ये? ये वन थाउजेंड सिक्सटी सिक्स में ये नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट हुई थी, यानी कि जो नॉर्मन्स थे आ, वो जो है उन्होंने आकर इंग्लैंड पे कब्ज़ा कर लिया था। अच्छा, ये नॉर्मन्स, एंगल सेक्सन्स, इनकी डिटेल्स जो है वो मेरे चैनल पर पड़ी है, वीडियोस video लिंक जो है वो मैं आ, इस video डिस्क्रिप्शन में जो है वो लगा दूंगी, आप डिटेल्स जो है वो देख सकते हैं। अच्छा, अब फोर्थ एम फिफ्थ MCQs हमारे पास जो है वो ब्लैक डेथ, ये भी जो है, अच्छा हम बात कर रहे थे ब्लैक डेथ जो है आ, ये जैसे ये भी एक प्लेग थी, जैसे हमारा जो है वो कोविड नाइन्टीन हमारे आया था, और वो जो है किस तरह से स्प्रेड कर रहा था, इसी तरह ये भी जो है वो एक एपिडेमिक जो है वो प्लेग प्लेग थी, जो कि मतलब बॉडी पर जो है वो ज़्यादा जो है वो अनहाइजीन रहने की वजह से जो ब्लैक स्पॉट्स जो है वो निकल आते थे, ब्लैक काले जो है वो दाने निकल आते थे और जिससे जो है वो डेथ हो गई थी। चौसर एज में जो है ये हमें हमें हिस्टोरिकल इवेंट्स हमें मिलते हैं। इसकी डिटेल भी जो है वो आप आपको जो है वो मेरे चैनल की वीडियो में जो है वो मिल जाएगी। सिक्स हमारे पास जो है MCQs है वार ऑफ रोजेस। अच्छा, ये भी जो है वो हिस्टोरिकल इवेंट हमें मिलता है इन इसी एज में, ठीक है। वो हमें किसके वर्क्स में मिलती है? शेक्सपियर के वर्क्स में मिलती है। ये हमारा जवाब जो है वो शेक्सपियर है। Hundred year wars was fought between, hundred year wars जो होती है वो किसके दरमियान, ये हम ऊपर डिस्कस भी कर चुके हैं, वो कब स्टार्ट हुई थी और किन के दरमियान थी? इंग्लैंड और फ्रांस के दरमियान। MCQs नंबर एट, आठवां MCQs है, कैडमन और साइन वुल्फ जो है वो बहुत फेमस जो है, बहुत मशहूर पोइट्स थे। कौन थे वो? चौसर्स के साथ थे, उनके मज, उसके मौजूदा राइटर्स थे, कंटेम्प्रेरी थे, उसके आने आन, उसके चौसर के बाद वाले राइटर्स थे या चौसर से पहले वाले राइटर्स थे। तो हमारे पास यहाँ जवाब आता है चौसर्स प्रीडिक्सेसर्स, यानी कि चौसर के इरा से पहले जो राइटर्स थे, यानी कि कैडमन और साइन वुल्फ, तो वो हमें एंगल एंगल एंग्लो सैक्सन एज के जो है वो राइटर्स हैं, रिलीजियस पोइट्स थे ये। और ये चौसर उसके बाद, चौसर की जो है वो उसके बाद आती है। वॉर ऑफ रोजेस जो है वो किन के दरमियान जो है वो लड़ी गई, यानी कि वहाँ पर वो जो लॉर्ड्स थे, ठीक है, वॉर ऑफ रोजेस जो है वो किन दो, मतलब दो तरह के लॉर्ड्स के दरमियान मिलेगी जो है वो लड़ी गई। तो यहाँ पर ये house of York and house of Lancaster हमारे पास ऑप्शन ए इसका आंसर है, उन दोनों के दरमियान जो है वो हमें जो है वो लड़ी गई। MCQs टेन, ग्लोब थिएटर, ठीक है, ग्लोब थिएटर जो है वो किस ईयर में बिल्ड किया गया? ये हमारे पास जो है वो ग्लोब थिएटर आ जाता है शेक्सपियर की एज में, ठीक है, और ये पंद्रह सौ निन्यानवे में जो है वो बिल्ड किया गया था, जिसमें प्ले जो है वो परफॉर्म किए जाते थे। अलेवन MCQs हमारे पास है कि क्वीन एलिजाबेथ ने जो है वो किस दौर में इंग्लैंड की जो है वो गद्दी संभाली थी। ऑप्शन ए इसका जो है वो आंसर है फिफ्टीन फिफ्टी एट में।
MCQs number 12, Jacobean age का टाइम ड्यूरेशन क्या है? इसका जवाब हमारे पास है 1603 से 1625 का जो टाइम ड्यूरेशन है, उस टाइम ड्यूरेशन में जो जेकोबियन एज जो है वो हमें मिलती है। कैरोलिन एज का टाइम पीरियड क्या है? कैरोलिन, कैरोलिन एज का टाइम पीरियड है, ऑप्शन डी इसका आंसर है 1625 से 1649 का जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें हमें कैरोलिन एज मिलती है। अच्छा, उसके बाद कॉमनवेल्थ रिजीम जो है आ, वो उसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, जो क्रोमवेल ने हेड की थी, यानी कि क्रोमवेल जो है वो आ, ने रूल किया था, वो हमें मिलता है 1649 से 1660 तक जो है वो इसका जो टाइम ड्यूरेशन है इसमें क्रोमवेल ने जो है वो रूल किया था। पहली बार किसी पब्लिक फिगर ने जो है वो रूल किया था, यानी कि मोनार्की नहीं थी। इस टाइम ड्यूरेशन के दौरान पहली बार ऐसे हुआ था कि 1649 से 1660 के दरमियान कोई मोनार्की नहीं थी, किसी किंग ने रूल नहीं किया था। चार्ल्स टू को जो है आ, मतलब चार्ल्स टू जब रीस्टोर हुआ था और उसने आके इंग्लैंड का जो आ, ताज संभाला था या इंग्लैंड की जो बागडोर संभाली थी, वो किस दौर में, मतलब किस ईयर में हुआ था? तो 1660 में जो है वो चार्ल्स टू, जो चार्ल्स वन का बेटा था, ठीक है, वो आया था। सिक्सटीन फोर्टी नाइन में चार्ल्स वन को बिहेड कर दिया गया था और उसका बेटा जो है वो भाग कर जो है वो फ्रांस चला जाता है। तो वो जब वापस जो है आता है 1660 में आता है। चार्ल्स वन जो है वो एग्जीक्यूट किया गया था, यानी कि चार्ल्स वन को जो बिहेड किया गया था वहाँ से निकाला गया था इंग्लैंड से। किस ईयर में निकाला गया था? इसका आंसर है हमारे पास 1649 में। किसकी एज जो है वो जैकोबियन एज कहलाती है? वो है एज ऑफ जेम्स वन, जो कि क्वीन एलिजाबेथ का कज़न था। किसकी एज जो है वो कैरोलिन एज कहलाती है? इसका आंसर होगा answer A, sorry option A, age of Charles one. Who headed the Commonwealth regime after the execution of Charles one? अच्छा, किसने जो है वो कॉमनवेल्थ जो है, मतलब मैंने कहा कि मोनार्की नहीं थी तो आ, कोई किंग नहीं था, तो उसके बाद जो रूल किया था उसने किया था क्रॉमवेल ने। चार्ल्स वन के बाद चार्ल्स वन को जो है वहाँ से निकाल दिया गया था बिकॉज उसके कुछ रूल्स जो है वो पब्लिक को पसंद नहीं आ रहे थे। MCQs 20 हमारे पास है कि जो है वो लेटिन सेक्रेटरी जो है वो प्योरिटन गवर्नमेंट के दरमियान किसको अपॉइंट किया गया था? तो वो हमारे पास आता है मिल्टन, जॉन मिल्टन को जो है वो लेटिन सिक्योरिटी सेक्रेटरी जो है वो अपॉइंट किया गया था प्योरिटन गवर्नमेंट के दरमियान दौरान।
MCQs 21, age of restoration जो है वो इसलिए कहलाई जाती है रेस्टोरेशन एज क्योंकि कौन जो है वो कौन सा किंग था जो है वो रिस्टोर हुआ था, यानी कि दोबारा से जो है वो किंग जो है वो बना था, तो हमारे पास किंगशिप रिस्टोर हुई थी, तो वो हमारे पास हमारा जवाब है option C Charles second. 22 MCQs, theatres जो है वो कॉमनवेल्थ रेजीम यानी कि क्रॉमवेल के जब रूल कर रहा था तो उस दौरान जो है वो बंद हो गए थे, तो वो किस ईयर में जो है वो दोबारा ओपन हुए थे? तो जब चार्ल्स सेकंड जो है वो वापस आते हैं तो 1660 में जो है दोबारा से थिएटर जो है वो रीओपन हो जाती हैं। 23 MCQs, restoration marks the real moment of birth of our modern English prose किसने कहा था? ठीक है, किसकी ऑब्जर्वेशन थी कि रेस्टोरेशन जो है वो रियल मूवमेंट है, ठीक है, मॉडर्न इंग्लिश की, मतलब रेस्टोरेशन जो है वो रीज़न है मॉडर्न इंग्लिश के बर्थ की, तो मैथ्यू आर्नल्ड ने ये कहा था। अच्छा, अब ये जो टर्म है अगस्टन जो है वो सबसे पहले किस स्कूल ऑफ पोइट्स ने जो है अप्लाई की थी, यानी कि वो जो एज है अगस्टन एज, उसको ये नाम किसने दिया था? तो ये जो है वो Samuel Johnson, doctor Samuel Johnson था, जिसने जो है ये टर्म जो है इन राइटर्स के लिए अप्लाई की थी। एटीन सेंचुरी को एटीन सेंचुरी को English Literature में क्या कहा जाता है? एज ऑफ रीज़न भी कहा जाता है, ठीक है, age of Puritan sentimentalism, age of expressive, ठीक है, इनमें हमारे हमारा जवाब होगा एज ऑफ रीज़न। अच्छा, MCQs 26 हमारे पास है, किसने कहा था कि एटीन सेंचुरी जो है हमारी एडमायरेबल है और इंडिस्पेंसिबल है, एटीन सेंचुरी है, यानी कि एटीन सेंचुरी बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, अप्रिशिएटेबल है, तो ये भी ये भी रिमार्क दिया था मैथ्यू आर्नल्ड ने। 27 MCQs है, who called the eighteen century the age of prose and reason, किसने कहा था कि एटीन सेंचुरी जो है वो एज ऑफ प्रोज और रीज़न है? इसका आंसर भी हमारे पास मैथ्यू आर्नल्ड जो है वो आता है। अच्छा, अब हमारा MCQs है 28, और इस MCQs में कि जो एपिथेट है या ये तो टर्म है अगस्टन जो फर्स्ट अप्लाई की गई थी ड्राइडन के लिए, किसने अप्लाई की थी? यानी कि जो अगस्टन वर्ड जो है वो ड्राइडन के लिए अप्लाई की गई, ड्राइडन को कहा गया, तो इस, इसका जवाब हमारे पास है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन। ऐसे हम जो है वो मार्क कर लें कलरफुल।
ये मेरी स्ट्रैटेजी है याद रखने की कि अगर कलरफुल जो है वो होगा तो चीज़ें जो है वो जल्दी याद हो जाएंगी। और MCQs 29, the new classical age in English literature follows the model of, कि हमारे पास जो न्यू क्लासिकल एज है लिटरेचर, English Literature में, वो कौन मतलब किस लिटरेचर को फॉलो किया, कौन से मॉडल को फॉलो किया। तो न्यू क्लासिकल एज में जो ग्रीक और रोमन लिटरेचर था ज़्यादातर जो है वो उसे फॉलो किया गया। MCQs 30, the coffee house culture flourish in. Coffee house culture, इसको जो है वो मैं डिटेल्ड video आपसे शेयर कर दूँ। फिलहाल हम MCQs जो है वो देखती हैं कि कॉफ़ी हाउस कल्चर जो है वो किस एज में फ्लरिश हुआ था, किस एज में हमें मिलता है। तो इसका जवाब है age of Doctor Johnson, Samuel Johnson. MCQs 31, why is the year 1798 taken to be the year of the beginning of the romantic movement? बहुत ईजी है कि जो ईयर है 1798 उसको जो है वो रोमांटिक मूवमेंट की का स्टार्ट क्यों माना जाता है, क्यों माना जाता है? क्योंकि ये वो साल था जिसमें विलियम वर्ड्सवर्थ और सैमुअल कॉलरिज की जो लिरिकल बैलेड थी वो पब्लिश हुई थी। चलिए MCQs 32। अच्छा, इसमें जो है ये कुछ लाइंस हैं, ठीक है, विलियम वर्ड्सवर्थ की ये लाइंस हैं और इसमें जो है आ, किस टाइम की जो है वो बात कर रहा है William Wordsworth. But Europe at that time was thrilled with joy, France standing on the top of golden hours and human nature seeming born again. तो इन लाइंस में किस टाइम के बारे में वर्ड्सवर्थ जो है वो बात कर रहे हैं, तो हमारा जवाब होगा the time of French Revolution. इस लाइंस में जो है वो फ्रेंच रेवोल्यूशन जो हिस्टोरिकल इवेंट है उसका जो है वो डिस्कस किया जा रहा है। अच्छा जी, थर्टी थ्री MCQs है, bliss was it in that dawn to be alive but to be young was very heaven. अच्छा, ये भी वर्ड्सवर्थ की लाइन है और ये लाइन हमें उसके किस वर्क में हमें मिलती है, तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा द प्रीलूड। प्रीलूड जो है वो विलियम वर्ड्सवर्थ की जो है वो लॉन्ग नैरेटिव पोइम है। MCQs 34 हम देखते हैं, who was the intellectual father of French Revolution? Who was the intellectual father means के फ्रेंच रेवोल्यूशन को, ठीक है, वो अ, अपनी राइटिंग के थ्रू जो है वो अ, सबसे ज़्यादा प्रमोट करने वाला कौन था? रूसो था। हमारा आंसर इसका ये है। 35, after whom did Wordsworth become the poet laureate of England?
अच्छा, पोइट लॉरेट जो है वो एक जॉब होती है और ये पोइट जो है वो इंग्लैंड की अप्रिसिएशन के लिए जो है वो लिखता है। ऑफिशियली जो है ऑफिशियल पोइट होता है, ठीक है, किसी भी कंट्री का। तो ये इंग्लैंड के जो है किसके बाद जो है वो वर्ड्सवर्थ जो है वो ये पोइट लॉरेट जो है वो बन गए थे। रॉबर्ट साउथी हमारा जवाब है ऑप्शन सी, रॉबर्ट साउथी के साउथी के बाद जो है वो विलियम वर्ड्सवर्थ जो है वो पोइट लॉरेट बन गए थे। Thirty six MCQs, after whose refusal, अच्छा किसके इनकार के बाद जो पोइट लॉरेटशिप्स थी, ठीक है, आ, वो जो है वो कन्फर्ट ऑन रॉबर्ट साउथी, ठीक है, किसने इनकार किया था जो वो लॉरेटशिप जो है वो रॉबर्ट साउथी को जो है वो मिल गई थी, वो वॉल्टर स्कॉट थे। MCQs थर्टी सेवन के आ, ये जो ईयर है हमारे पास एटीन थर्टी सेवन, उससे जो है वो क्लोजिंग ईयर यानी कि रोमांटिक एज ख़त्म हो जाती है उस ईयर में, क्यों माना जाता है और इसी ईयर को विक्टोरियन एज का स्टार्ट माना जाता है, किस वजह से? इसका जवाब हमारे पास होगा ऑप्शन बी, क्योंकि इस एटीन थर्टी सेवन में जो क्वीन विक्टोरिया थी उसने अपना जो है वो तख्त ताज संभाला था। MCQs thirty eight, Queen Victoria ने जो आ, क्या कहते हैं ये तख्त संभाला था, तख्त ताज संभाला था, क्वीन बनी थी, तो वो किसके बाद बनी थी? विलियम एट्थ के बाद जो है क्वीन विक्टोरिया ने इंग्लैंड की बागडोर संभाली थी। MCQs number thirty nine, golden jubilee Queen Victoria की कब सेलिब्रेट की गई थी, किस ईयर में? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। इसका इसका आंसर हमारे पास ऑप्शन बी 1887 में क्वीन विक्टोरिया ने अपनी जो है वो गोल्डन जुबली जो है वो सेलिब्रेट की थी। अच्छा, ये जो विक्टोरियन एज है ये English Literature में लॉन्गेस्ट एज जो है वो मानी जाती है। क्वीन विक्टोरिया ने सबसे ज़्यादा रूल किया था। Forty MCQs, Queen Victoria became became the empress of India in, अच्छा क्वीन विक्टोरिया जो है वो इंडिया की एम्प्रेस बन गई थी किस ईयर में? अच्छा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये भी जो है वो F P S C P P S C के जो है वो Lectureship और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट का पेपर हुआ था, उसमें ये MCQs जो है वो उठाया गया था कि क्वीन विक्टोरिया एम्प्रेस जो है वो कब बनी थी। तो ये 1876 में जो है वो एम्प्रेस ऑफ इंडिया जो है वो बनी थी। फोर्टी वन MCQs, बहुत थोड़े MCQs रह गए हैं। मैंने आपको बताया था कि इस तमाम एजेस के जो जनरल MCQs हैं वो टोटल फिफ्टी हैं। तो फोर्टी वन MCQs, डार्विन की जो थ्योरी थी या जो बुक थी the Origin of Species by Natural Selection Challenges. अब इसमें जो है जो डार्विन की थियरी थी वो किससे रिलेटेड थी, ठीक है, वो इसका जवाब है हमारे पास biblical concept of the creation of the world. ये हमारे इस MCQs का जवाब है। ये भी MCQs थोड़ा सा जो है मुझे इसकी डिटेल नहीं पता, तो मैं इसकी डिटेल जो है वो आपसे कम्युनिटी post में ज़रूर शेयर करूँगी। अभी फ़िलहाल जो है वो हमें MCQs जो है वो याद रखिएगा। अभी देखिए मेरी एक स्ट्रैटेजी है, मुझे जो MCQs नहीं आते मैं उन्हें मार्क कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ जो है वो जो MCQs मुझे नहीं आते मैंने जो है वो मार्क किए हुए हैं, और ये सारी MCQs की डिटेल शायद मुझे नहीं पता, इसलिए मैंने इन्हें मार्क किया हुआ है, और इन, इनकी डिटेल्स जो है वो मैं ज़रूर आप लोगों से शेयर करूँगी। Tennyson was appointed the poet laureate after. अच्छा, टेनिसन जो विक्टोरियन एज का बहुत बड़ा जो है वो राइटर है, रिप्रेजेंटेटिव विक्टोरियन एज का, तो वो जो है वो किसके बाद जो है वो पोइट लॉरेट जो है वो बने थे? विलियम वर्ड्सवर्थ के बाद जो पोइट लॉरेट बन, बने थे वो विलियम वर्ड्सवर्थ के बाद जो है वो टेनिसन थे। अच्छा, MCQs 43, the Danaids is an epic drama written by Hardy, it deals with. अच्छा, अब ये जो है ये एक ड्रामा है, ये ये जो वर्क है हार्डी ने लिखा है, और इसमें किसके बारे में डिस्कस किया गया है? नेपोलियनिक वॉर्स के बारे में जो है वो डिस्कस किया गया है। MCQs 44, in Dickens a tale of uh, tale of two cities, the two cities referred to are. अब डिकन का जो टेल ऑफ टू सिटीज़ है उसमें कौन से दो सिटीज़ को रेफर किया गया है? वो दो सिटीज़ जो है वो लंदन और पेरिस है। हमारे जवाब होगा ऑप्शन बी। अच्छा, <clears throat> MCQs 45, टेनिसन की जो थीम है आइडलिस्ट ऑफ द किंग की वो क्या है? तो इसमें हमारा जवाब होगा आंसर जो है वो option A, story of King Arthur and his round table. MCQs 46, who succeeded Robert Bridges as the poet laureate of England? के रॉबर्ट ब्रिजेस के बाद जो है वो कौन जो है वो पोइट लॉरेट जो है वो बना था? जॉन मेसफील्ड जो है <clears throat> पोइट पोइट लॉरेट जो है वो बने थे। 47, O east is east and west is west and never the twain can meet, who hold this view? किसका व्यू है ये? मतलब ये जो लाइंस हमें दिया दी गई हैं ये किस राइटर्स की हैं? तो ये राइटर, इसका आंसर हमारे पास होगा रुडयार्ड किपलिंग जो है वो इसका आंसर है। MCQs 48, in which year was Bernard Shaw awarded the Nobel Prize? George Bernard Shaw को किस ईयर में नोबेल प्राइज़ दिया गया था? 1925 में उन्हें नोबेल अवार्ड से नवाजा गया था। ई एम फॉस्टर का जो पैसेज ऑफ इंडिया है वो किससे डील करता है? ये हमारा MCQs नंबर 49 है, तो इसका आंसर होगा C, option C, relationship between the British and India. इनकी इंडिया और ब्रिटिश के जो एट दैट टाइम जब ब्रिटिश ने जाके जो है वो कॉलोनाइज़ कर लिया था इंडिया का, तो उनका आपस में क्या ताल्लुकात थे उसके बारे में है ये passage to India. MCQs 50, who was believed to be a classicist in literature, royalist in politics and Anglo Anglo Catholic religion. कौन जो है वो मतलब किसे कहा जाता है वो कि क्लासियस्ट है लिटरेचर में, रॉयलिस्ट है पॉलिटिक्स में, मीन्स ये सारे जो है नाम से उसे पुकारा जाता है। तो वो हमारे पास हमारे पास जवाब आता है T S Eliot. T S Eliot को जो है वो क्लासिकल राइटर माना जाता है और बहुत मार्वलस जो है वो राइटर था। ये हमारे जो है वो आज का डे वन चैलेंज था जो हमने पूरा किया ऑल एजेस का। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वो डे टू में हम डिस्कस करेंगे लिटरेरी स्कूल्स एंड मूवमेंट्स। और लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और सजेशन ज़रूर दीजिएगा कि इसमें फर्दर जो है और क्या चीज़ें ऐड होनी चाहिए। Thank you.